हाई फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आप सभी को मेरा प्यारबान वसकार आप देख रहे हैं All About World आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे तराई के उपर की तराई गर्मियों में कितनी इंपोर्टेंट है तो उसके उपर हम लोग डिसकेस करेंगे आप लोग देख रहे हैंगो यह कोलम की तरह ही चल लहीं है साम का समय है अधेरा देखिए हो रहा है फिर भी हम इसकी क्यूरिंग कर रहे हैं क्योंकि टंप्रेचर क्या है हमारा काफी बढ़ा हुआ है तो कॉंक्रीटिंग का सबसे इ क्यूरिंग है अगर क्यूरिंग नहीं करेंगे तो फिर उसका कॉंक्रीटिंग करने का कोई फायदा नहीं होता है और गर्मियों के समय में आप जैसे ही अब कॉलम की सट्रिंग रिमूफ करते हैं जश्ट वैसे इसके ओपर देखिए जूट की बोरी लपेटी हुई है तो इस बोरी को लगाने के बाद और इसको दो घंटे या तीन गंटें जैसे ही देखें के बोरी सूख रही है इसके ओपर इसी तरीके से इसको पूरा गीला कर दीजिए आप झाला करते हैं अपर पीज़ इसके ओपर आप कर दो कि अंदर जो कॉंक्रीट है इसके मॉस्चर बना रहे तो उसके लिए काफी इंपोर्टेंट होता है तो आज की विडियो में आप लोग यह देखते हैं काफी इंपोर्टेंट है जनने वाद है झाल झाल